तो नमस्कार दोस्तों मैं संदेप आप सबीए का फिर सस्वागत इंग और बीडियो में दोस्तों जिन स्टुडेंट का आज एक्जाम था बहुत साहरे स्टुडेंट से मैंने बोला तक जिन का भी एक्जाम होगा प्लीज हमें कोष्टिंट कर देगे जिसके मैंने इस्ट वीडियो में किसी स्टुडेंट की हल्प कर पाऊं तो कुछ श्टूडेंट मुझे वाट्सअब ग्रूप पर वाट्सब नमबर पर मेरे question share करें तो आज इस वीडियो हम इन ही सारे question के बारे में जानने वाले और answer वी मैंने उनका निकाल लिया है तो question और answer दोनों आज किस वीडियो में हम जानेंगे तो आपको वीडियो को इन तक जरूर देखना है क्योंकि क्या होता है कभी-कभी जो एक्जाम फैस्ट दिन पोचे जाते सिकेंड दे भी वही question रिपीट हो जाते हैं तो हो सकता है कि एक्ज question में वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और वहां सभी अपनी पढ़ाई कर सकते हैं तो आज की question में पहुंचा गया था पहला question था निमने में से तो मैं इसी तरह आप लोगों की help करता रहूंगा इसका जो राइट एंसर होगा आप लोगों को मालूब को प्लीज कमें सक्षिन बता सकते हैं जो आप लोगों की हाई डेक्स होती है वह होती है एक magnetic डिस्क ठीक है चुम्ब किये जिसको आप बोलते है ठीक है राइट एंस इस आप नाम सुन रहे हैं तो जितना भी होचा कि आप लिप्रोपिस से कुष्चन पढ़के जाएगा मैंने लिप्रोपिस के लिए स्पेसिल क्लासे और बहुत सारी वीडियो भी बनाई है आप चैनल पर जाके देख सकते हैं वह वीडियो तो आई होप आपको लिप्रोप भी नंबर क्या होता है और कंप्यूर को सिक्टर में नुक्सान पहुंचाता है तो एक नुक्सान पहुंचाता है जल्चे Cenो i2 be इंध운데 फूंचा गए मैर बलू ए नितowriters U लोग उसी मिनी इन्टी ब्राउजर और और प्रावजर होता है वह किस देश से संबंदित अब ठीक है नेस्ट कोश्चन है मैं आप लोगों के ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहेता में जल्दी से अच्छी नॉज़ मिल सके क्योंकि आप लोगों के पास टाइम नहीं होगा जाता जैस्टिफाइब करने किसा आटकट कीच क्या होती है कभी-कभी एकजाम में हुआ कि मैं क्या स्लेक्ट रूँ कंट्रों करो कि आल्ट करूं कि सेट्ट करूं इसको राइट एंसर होता है यह नमबर कंट्रोल प्लस जे ठीक है कि जैस्टिफाइब कि निसकोश्चन है आउट्लूक के साथ अटेजमेंट में अधिक्तम सीमा क्या होती है जैसे कि आउट 20 और डी नमबर 15 इसको राइट एंसर होता है सी नमबर 20 तक का आप कर सकते हैं ठीक है अटेजमेंट सुरी मैं इसमें पिराल एंबी नहीं लिखा तो इसके आगे आप में जोड सकते हैं इसको आउट कोश्चे के मतलब यह कि आउट लुक के साथ कितने एंबी की आप अधि प्लस करके सम लिखेंगे उसके बाद ब्रेकर स्टार्ट करेंगे रेंज देंगे तो वही सेम एंसर आएगा क्योंकि प्लस कभी वही वर्क होता है और इकल कभी वही वर्क होता है ठीक है मत होएगा आप सब्सक्राइब क्या होता है तो इस प्लस कोई नहीं तो राइट एंसर होता है इसका राइट एंसर होता है क्या इन अबर टेंगे इंटरनेट इस्टा-4 होता है एक प्रकारगा ने क्यूस को एनन बिद्स में स्लाईट बार करने के लिए कौन कि होती है या कौन से सार्वार में प्लस-स बी gitu from अ Vermesat इस नमबर कुझा जरें बूल्प को बड़ते हैं नाष कोष्ट कॉस्टन यह है旧ा यह बिट का होता है नमबर एक चाइश भी नमबर 16 C नंबर है 128 बट्यस तो जो आप लगों का आई पीवी आइपी जिक्स ऐसा पी कुश्चेश आ सकता है कि वाइपी फोर भी होता है और होता है तो जो four होता है वो होता है 32 भीट कठीक है रायट अंसे इसका हो जाएगा डी नंबर नेश्क कोईशन है कि नेश्क कोईशन है कि क्या एक ही इमेल को एक ही बार में मल्टिपल लोगों को को सेट्ड कर सकते हैं यहने इससे होता है वह होता है तू आप एक साथ ठीक है एक इफी मिलको एक ही बार में कई लोगों को सेड़ कर सकते हैं इसलिए हो बढ़ते है जो आप लोगों का मैक अडरस होता है जिसको हम जिसको हम फिजिकल एड्रस के नाम से भी जानते हैं तो जो मैं का आप लोगों का एड्रस होता है वो होता है 48 बिट का इसलिए राइट एंजरी का हो जाएगा ट्रू बी नमबर ठीक है नेश कोश्चन है कि डीमपी का पूल रूप डॉट मैंटर होता है तो जी बिल्कुल कई बार कोश्चन एक जाम में पूछा विचा चुका इस बार भी पूछा गया था तो आप पढ़ लीजेगा अच्छे से डॉट मैंटर होता है हो सकता है यह कोश्चन आप लोगों के ट्रू फाल्श मेंना हुआ है कि असने हैं यह कि हार्ड बेफ वेले एक हूत यह जी यह उश्ची है तो जी एक आप लोगों को ख़दी णेजर कोसिन में समझा ऑगया होगा इसका आइन इसमाइबगा रों को होता हुआब फिजिकल होता है ठीक है हार्डवेर उसाही मार्डल की जो हार्डवेर होती है फिजिकल यानि बाहरी पर नेस्ट कोश्च रहे है है ठीक है लिंक पब्लिक और प्राइबेट दोनों हो सकता है नमबर एक फाल्स बीनमबर ट्रू तो जो आप लोगों का लिंक डिलन होता है वह आप तर इसका हो जाएगा बी नमबर ठीक है ट्रू इसको सेंगराइट एंसर ट्रू हो जाएगा कि लेब्र ओफिस इंपरेश में इमेज को हैंड आउट मोड में बदला जा सकता है कि क्योंकि जो लेब्र ओफिस इंपरेश में इमेज को हैंड आउट में बदला जा सकता है तो इसको राइट एंसर होगा वह हो जाएगा फाल्स ठीक है क्योंकि जो नेपर आफिस में इमेज को हैंड मोट में नहीं बदला जा सकता है नेस्ट कोश्चन है कि ऑखो साइक का पूर्ड रूप अभी ओवसाइव आपने उपर भी पढ़ा है लेकिन और साइक का कुश्चन दूसरा था यह थोड़ा दूसरा था यह फूल नेम पूछ रहा है तो ऊसाइब कोड़ू ओपन सिस्टम इंटर करेक्शन होता है तो जो ओववसाइव मौडल हो पीएस में पी का अर्थ पेटीम होता है कभी कभी यहां पर पेटीम लिखा होता है तो इस्टूटेंट का करते हैं उसे सही कर देते हैं पेइमेंट लिखा है सही फड़ लिजेगा कभी कभी पेटीम लिखा होता है ठीक है पेटीम तो क्यूंकि दोनों सिमलर है तो होगगा तो पाल्स कर दिजिएगा निव Tribe computer hading हमयशा यह थोड़ा टाइब करने मिस में हमीशा लिखा यहां होना है थीक तो computer hacking हमेशा ऊवuito और डंड़ंडडनी है तो सबस्क्राइब कर दो होता है क्यूंकि कभी कभी नहीं होता है ठीक है क्योंकि कभी-कभी लोग जब जान बूच के कोई काम कर देते हैं ठीक है तो वह तो हो जाता है लेकिन कभी-कभी यह लीगली केस में भी यूज किया जाता है तो वहां पर यह मतलब उसी से रिलेटेड है तो को मैंने यह बताने कोशिश किए कोईश्चनों के आई होप आपको यह कोईश्चन अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अगर आपको छूशना चाहरे तो बेसक कमेंट सेस्के में पूंच सकते हैं मुझका 100% रिप्लाई देता हूं तो मिलते हैं आपको किसी न